तो हेलो एवरीवन, आज हम बात करने जा रहे हैं Computer network के अंदर Networking devices के बारे में। आज हम डिफरेंट Networking devices को देखेंगे और उनके वर्क के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। यदि आप किसी पर्टिकुलर डिवाइस को देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उस डिवाइस के आगे दिए हुए टाइम पर क्लिक कर सकते हैं और डायरेक्टली उस डिवाइस के बारे में सीख सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप मुझसे Facebook, यूट्यूब या टेलीग्राम पर कनेक्ट हो सकते हैं या फिर आप मेरी Website विजिट कर सकते हैं। आपको जो भी डाउट हो आप उसको डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कीजिए, मैं वहां पर आपके डाउट क्लियर करूंगा, या फिर आप Facebook या टेलीग्राम पर भी जा सकते हैं या फिर Website पर भी जाकर कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से और बात करते हैं कि Networking devices की हमको ज़रूरत क्यों पड़ती है। आईएसओ जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन है, उसने एक ओएसआई मॉडल यहाँ पर बनाया है जो कि एक स्टैंडर्ड है। जब दो या दो से ज़्यादा डिवाइसेस आपस में कनेक्ट होती है और कम्युनिकेट करती है तो उनको इन रूल्स को या इन स्टैंडर्ड्स को फॉलो करना पड़ता है। तो इन डिफरेंट लेयर्स पे यहाँ पर टोटल सेवन लेयर्स होती हैं। तो इन डिफरेंट लेयर्स पे डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस वर्क करती हैं। जितनी भी हार्डवेयर डिवाइसेस हैं वो वन, टू एंड थ्री इन तीन लेयर्स पर काम करती हैं। तो हमको डिफरेंट लेयर्स पर प्रेजेंट डिफरेंट डिवाइसेस के बारे में यहाँ पर डिस्कस करना है। Specialized hardware is required to carry out various roles in network. For example, establishing connections, controlling network traffic and many more. तो जब आप डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करते हैं तो आपको उनको मैनेज करने के लिए, उनके कम्युनिकेशन को मैनेज करने के लिए, उनके कनेक्शन को बनाए रखने के लिए, वहाँ पर जो ट्रैफिक होगा, जो डेटा आप सेंड करेंगे उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ हार्डवेयर डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ती है, जिसको ही हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि PHYSICAL LAYER पर कौन-कौन सी डिवाइसेस वर्क करती हैं। PHYSICAL LAYER पर NIC, network interface card, RJ45, modem और repeaters काम करते हैं। इसके बाद आती है data link layer. Data link layer में मैक एड्रेसेस पर काम करने वाली डिवाइसेस रहती हैं। मैक एड्रेस एक फिजिकल एड्रेस होता है जिसको आगे हम वीडियो में ही डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर जो डिवाइसेस काम करेंगी वो रहेंगी Hub, Bridge एंड SWITCH. इसके बाद है network layer. So network layer में जो भी डिवाइसेस रहती हैं वो आईपी एड्रेस पर काम करती हैं। आईपी एड्रेस एक लॉजिकल एड्रेस होता है जो हर एक डिवाइसेस को जो भी नेटवर्क से कनेक्ट होती हैं दिया जाता है। तो इन पर जो डिवाइसेस रहती हैं जिसको हम पढ़ने वाले हैं वो है Router और Gateway. इसके अलावा भी कई डिवाइसेस होती हैं लेकिन वो आपके सिलेबस से बाहर है। तो इन दस डिवाइसेस को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं NIC से। NIC का फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड।
जैसे कि आप यहाँ पर समझ सकते हैं, इंटरफेस का मतलब होता है कनेक्ट होना। नेटवर्क से कनेक्ट होने के लिए आपकी डिवाइस में NIC का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। NIC एक कार्ड होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के ये कार्ड होते हैं जिसके थ्रू आप नेटवर्क से अपने डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं। तो it is a device attached to each work station. Work station का मतलब होता है कंप्यूटर्स और सर्वर्स। सर्वर भी एक तरीके के कंप्यूटर्स होते हैं। Help to make connections within the network. तो आप अपने वर्क स्टेशन या सर्वर को नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। अब ये एक फिजिकल डिवाइस है जो आपके कंप्यूटर में रहती है। तो इस फिजिकल डिवाइस में मैन्युफैक्चरर एक एड्रेस देता है जिसको ही हम नोड एड्रेस, मैक एड्रेस या फिर फिजिकल एड्रेस बोलते हैं। ये आपके कंप्यूटर्स में लगे रहते हैं। तो इसका एक फिजिकल एड्रेस रहेगा जो इस डिवाइस पर रहेगा, उसको हम मैक एड्रेस बोलेंगे। मैक का फुल फॉर्म होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल, या फिर हम उसको फिजिकल एड्रेस या नोड एड्रेस भी बोलते हैं। NIC दो टाइप्स के होते हैं। यहाँ टाइप आप समझ सकते हैं, आपके पास यदि लैपटॉप है या डेस्कटॉप है तो आप उसमें इंटरनेट कैसे चलाते हैं, या तो आप उसको वायर के थ्रू कनेक्ट करते हैं या फिर आप उसमें वाईफाई से कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो टाइप है NIC के वो दो टाइप के होते हैं, एक तो है Eathernet Card, दूसरा है WiFi Card. तो Eathernet Card में आप वायर के थ्रू अपने सिस्टम में नेट चलाते हैं या फिर उसको नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको जो डिवाइस दिख रही है वो एक Eathernet Card है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वायर के लिए पोर्ट है जहाँ पर आप इंटरनेट का वायर लगाते हैं और इस चिप को आपके कंप्यूटर में इंटरनली कनेक्ट कर दिया जाता है। आप अपने सीपीयू में बाहर ये पोर्ट देख सकते हैं जिसमें आप RJ45 जैक कनेक्ट करते हैं। दूसरा होता है WiFi Card, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। कई डेस्कटॉप में भी ये कार्ड इनबिल्ट आता है या फिर आप बाहर से भी इस कार्ड को लगा सकते हैं। तो ये जनरली लैपटॉप्स में इनबिल्ट रहता है और आप डेस्कटॉप में इनबिल्ट या फिर इसको एक्सटर्नली यूज़ कर सकते हैं। इस पर भी एक फिजिकल एड्रेस रहता है जिसको हम इसका फिजिकल एड्रेस बोलते हैं। तो जो लैन से कनेक्शन रहेगा उसके लिए अलग फिजिकल एड्रेस रहेगा, जो वाईफाई के थ्रू कनेक्शन रहेगा उसके लिए अलग फिजिकल एड्रेस रहेगा। दोनों से ही आप अपनी डिवाइस को नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आप अपनी डिवाइस का फिजिकल एड्रेस चेक करें तो उसको आप बड़ी आसानी से चेक कर सकते हैं। आपको कमांड प्रॉम्प्ट पर जाना है और आपको लिखना है I P config slash all. तो यहाँ पर यदि आपके पास दोनों ही कार्ड अवेलेबल हैं आपके कंप्यूटर में, जैसे कि मैं अभी लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ, मेरे पास Eathernet Card भी अवेलेबल है और WiFi Card भी अवेलेबल है, तो आप यहाँ पर अपने कंप्यूटर का फिजिकल एड्रेस चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने इस कमांड को चलाया तो बहुत सारे डेटा मेरे सामने आएगा, उनमें से कुछ डेटा इस तरीके का होगा। ईथरनेट अडेप्टर जिसमें फिजिकल एड्रेस दिया हुआ होगा, ये मैक एड्रेस कहलाता है या फिर फिजिकल एड्रेस कहलाता है। ये 48 बिट्स का होता है। अभी आपको ये हेक्साडेसिमल फॉर्म में दिख रहा है। इसके बाद वायरलेस लैन या WiFi Card के लिए भी आपको फिजिकल एड्रेस मिल जाएगा, ये भी सिमिलर 48 बिट्स का होता है। तो इस तरीके से आप अपनी डिवाइस का फिजिकल एड्रेस चेक कर सकते हैं। और ये जो कार्ड है इसको ही हम NIC कार्ड या नेटवर्क इंटरफेस कार्ड बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं RJ45 को। तो RJ45 एक ईथरनेट केबल से कनेक्ट रहता है। ये जो केबल है वो ईथरनेट केबल है और ये जो आपको जैक दिख रहा है ये प्लास्टिक का, इसको ही हम RJ45 बोलते हैं। आपने इनको ज़रूर देखा होगा यदि आपने इंटरनेट को यूज़ किया है तो ये वायर के साथ आगे लगे रहते हैं जिसको आप अपने कंप्यूटर में कनेक्ट करते हैं। तो RJ45 का फुल फॉर्म होता है registered jack, registered jack 45। तो RJ45 is an 8 wire connector. यहाँ पर आप 8 वायर्स यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। जो ईथरनेट केबल रहती है उसमें 8 वायर्स रहते हैं जिसको आप RJ45 में कनेक्ट करते हैं, which is commonly used to connect computers on LAN specially Ethernet, जिसको आप अपने कंप्यूटर्स को इस केबल के थ्रू, इस जैक के थ्रू नेटवर्क से कनेक्ट कर सकते हैं। यदि आप इंटरनेट का केबल यूज़ कर रहे हैं तब भी आप WAN यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क में कनेक्ट होते हैं। आप अपने कंप्यूटर को इस जैक का यूज़ नेटवर्क में कनेक्ट करने के लिए करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट डिवाइस की, जो कि है MODEM. MODEM का फुल फॉर्म होता है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। MO से मॉड्यूलेटर, DEM से डीमॉड्यूलेटर। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, यहाँ पर मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन की प्रोसेस यहाँ पर मैंने समझाई हुई है। तो यहाँ पर आपके पास एक कंप्यूटर है, आपको पता होगा कंप्यूटर्स डिजिटल सिग्नल पर काम करते हैं, यानी कि 0101 की लैंग्वेज समझते हैं। ये डिजिटल सिग्नल है, जो लो है वोल्टेज यहाँ पर वो ज़ीरो को डिपिक्ट करता है, जो हाई वोल्टेज है वो वन को डिपिक्ट करता है। यानी कि आपका कंप्यूटर डिजिटल सिग्नल पर काम कर सकता है क्योंकि ये 0101 को समझता है। लेकिन कंप्यूटर से बाहर जब भी आप सिग्नल भेजेंगे, जैसा कि नेटवर्किंग में होता है, तब आपको उस सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पर किया गया है। तो डिजिटल से एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए आपको MODEM की ज़रूरत पड़ती है।
सिमिलरली आप जब किसी सिग्नल को बाहर से रिसीव करेंगे तो वो एक एनालॉग सिग्नल होगा जिसको आप MODEM के थ्रू डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करेंगे, फिर आप अपने किसी दूसरे कंप्यूटर में उसको यूज़ कर सकते हैं। तो जब हम किसी डिवाइस के सिग्नल को डिजिटल से एनालॉग में कन्वर्ट करते हैं तब उसको हम मॉड्यूलेटर बोलते हैं, और जब हम किसी एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करते हैं तब उसको डिमॉड्यूलेटर बोलते हैं, डिमॉड्यूलेटर या डिमॉड्यूलेशन प्रोसेस बोलते हैं। तो जो डिवाइस मॉड्यूलेशन एंड डिमॉड्यूलेशन की प्रोसेस को करती है उसको हम MODEM बोलते हैं। तो ये MODEM आपके कंप्यूटर में सीपीयू में इनबिल्ट हो सकता है या फिर आप इसको बाहर से भी यूज़ कर सकते हैं एक्सटर्नल MODEM परचेज कर कर। तो ये था आपका MODEM. अब हम चलते हैं और देखते हैं नेक्स्ट डिवाइस को, जो है repeater. It is a device which accept the weak signal and amplifies the signal for further transmission. ये एक डिवाइस है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये वीक सिग्नल को एक्सेप्ट करता है और उसको एम्पलीफाई करके फर्दर ट्रांसमिशन के लिए आगे भेज देता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर एक वीक सिग्नल इसको मिला जिसको इसने स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया और आगे ट्रांसमिट कर दिया। ये तो हो गई बात ये repeater काम क्या करता है। अब सिग्नल वीक कैसे होता है इसको समझ लेते हैं। तो क्या होता है, जब आप सिग्नल को ट्रांसमिट करते हैं थ्रू वायर, तब कुछ टाइम बाद, कुछ दूरी बाद वायर में सिग्नल लॉस्ट होने लगता है। वो सिग्नल लॉस्ट होता है तो उसको एम्पलीफाई करने की ज़रूरत है ताकि वो आगे भी ट्रेवल कर सके। तो जहाँ पर सिग्नल लॉस्ट होता है वहाँ पर हमको repeater लगाना पड़ता है। Repeater लगाने से जब वायर में सिग्नल आएगा और वो वीक होगा तो उसको repeater स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा ताकि वो और आगे दूरी तक ट्रेवल कर सके। अब डिफरेंट डिफरेंट वायर्स होते हैं, तो डिफरेंट डिफरेंट वायर्स में डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस तक ट्रांसमिशन करने की कैपेबिलिटी होती है। कुछ वायर्स में 100 मीटर तक, कुछ में 200 मीटर तक। और आपको जानकर हैरानी होगी कि fibre optics up to 60 kilometre तक आपके सिग्नल को बिना वीक किए हुए ट्रांसमिट कर सकती है। तो यहाँ पर हम एक जनरल कंसेप्शन लेके चल रहे हैं कि 100 मीटर डिस्टेंस के बाद आपका सिग्नल है वो वीक हो जाता है। तो फ्रॉम आफ्टर 100 मीटर आपको वायर में repeater लगाने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो आप इस repeater को अपने वायर में यूज़ कर सकते हैं और अपने सिग्नल को जहाँ पर आपका सिग्नल वीक हो रहा है उसको स्ट्रॉन्ग में कन्वर्ट करके आगे ट्रांसमिशन करने के लिए कैपेबल बना सकते हैं। ये तो रही repeater की बात। अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे HUB को।
अभी तक हमने जितनी भी डिवाइसेस पढ़ी वो सब PHYSICAL LAYER पर काम करती थी। अब आगे हम जो डिवाइसेस पढ़ने वाले हैं वो सारी डेटा लिंक लेयर पर काम करती हैं। सबसे पहली डिवाइस है जो डेटा लिंक पर काम करती है वो है HUB. यदि आप दो कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर रहे हैं तो उनको आप डायरेक्टली एक वायर से कनेक्ट कर सकते हैं। एक वायर का RJ45 आप एक कंप्यूटर में लगाएंगे और उसी वायर का दूसरा छोर, दूसरा RJ45 आप दूसरे कंप्यूटर में लगा देंगे, तो एक ही वायर से आपके दो कंप्यूटर्स कनेक्ट हो जाएंगे। लेकिन यदि आपको दो से ज़्यादा कंप्यूटर्स को कनेक्ट करना है तो आपको कुछ ऐसी डिवाइस चाहिए जो सारे कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर सके। तो आप HUB का यूज़ कर सकते हैं। HUB सारी डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट कर देगा। तो HUB कुछ ऐसी डिवाइस होती है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं और यहाँ पर भी देख रहे हैं। यहाँ पर पीछे आप पोर्ट्स देख रहे हैं जो RJ45 ports हैं। तो आप सारी डिवाइसेस से RJ45 लेकर इसमें लगा देंगे तो सारे वर्क स्टेशन या सारे कंप्यूटर्स आपस में नेटवर्क के थ्रू कनेक्ट हो जाएंगे। A hub is an electronic device that connects several nodes to form a network and redirect the received information to all the nodes in the broadcast mode. अब HUB काम क्या करता है? आपने कनेक्ट तो कर दिया सारे कंप्यूटर्स को, अब HUB कैसे काम करेगा? तो HUB की वर्किंग को समझने के लिए आप यहाँ पर एक छोटा सा एनिमेशन देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये पहला वाला कंप्यूटर है वो डेटा को भेज रहा है, तो ये डेटा HUB सारे कंप्यूटर्स के पास भेज दे रहा है। फिर से आप देखिए कि फर्स्ट कंप्यूटर ने जो डेटा भेजा वो सारे कंप्यूटर्स के पास पहुंच गया। तो HUB क्या करता है, HUB एक कंप्यूटर यदि किसी डेटा को दूसरे कंप्यूटर को सेंड करता है तो HUB उसको ब्रॉडकास्ट कर देता है। इसलिए यहाँ पर लिखा है कि HUB ब्रॉडकास्ट मोड में काम करता है। इसलिए HUB को हम नॉन इंटेलिजेंट डिवाइस भी बोलते हैं कि ये अपना कोई इंटेलिजेंस नहीं लगाता है, ये किसी इंफॉर्मेशन को सारे डिवाइसेस में ब्रॉडकास्ट कर देता है। HUB का यूज़ ज़्यादातर हम स्टार या रिंग टोपोलॉजी में करते हैं और HUB मैक एड्रेसेस पर काम करता है। जैसे कि हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, HUB डेटा लिंक लेयर पर काम करता है। डेटा लिंक लेयर पर काम करने वाली सारी ही डिवाइसेस मैक एड्रेसेस पर काम करेंगी। HUB दो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, पहला है एक्टिव HUB, दूसरा है पैसिव HUB। एक्टिव HUB repeater के जैसे काम करता है। यदि इसके पास कोई सिग्नल आता है तो उसको एम्पलीफाई करके ये आगे भेज देता है। पैसिव HUB सिर्फ HUB के जैसा काम करता है, वो सिग्नल को एम्पलीफाई करके आगे नहीं भेजता है। तो एक्टिव HUB repeater plus hub दोनों का वर्क करता है, पैसिव HUB सिर्फ HUB जैसा काम करता है।
तो ये थी Hub की वर्किंग। I hope आपको Hub समझ आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं डेटा लिंक लेयर की दूसरी डिवाइस जो कि है Bridge. तो Hub के साथ हमने एक प्रॉब्लम देखी। प्रॉब्लम थी कि Hub किसी भी सिग्नल को ब्रॉडकास्ट करता है, यानी कि वो किसी सिग्नल को एक कंप्यूटर के पास ना भेजकर सारे कंप्यूटर के पास उस मैसेज को भेज देता है। ऐसे में क्या होता है, आपके जो नेटवर्क है आपका, उसकी बैंडविड्थ लॉस होती है। बैंडविड्थ लॉस्ट होने का मतलब है कि आपको जहां सिग्नल ट्रांसमिट करने की ज़रूरत नहीं है, आप वहां भी सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए हम Bridge का यूज़ करते हैं। तो Bridge क्या करता है, आपके जो नेटवर्क है आपका, उसको दो डिफरेंट कोलिजन डोमेन में डिवाइड कर देता है। अब कोलिजन डोमेन क्या होता है, इसका मतलब होता है कि यहाँ पर मैंने अपने नेटवर्क को दो पार्ट में तोड़ दिया। यहाँ पर ये जो डिवाइसेस हैं वो Hub इस Hub से मैनेज होंगी और यहाँ पर जो डिवाइसेस हैं वो इस Hub के थ्रू मैनेज होंगी, और इन दोनों के बीच हमने एक Bridge लगा दिया। तो Bridge क्या करेगा, Bridge यहाँ से जो सिग्नल आएगा उसको आगे ट्रांसमिट नहीं करेगा यदि वो इस नेटवर्क के किसी कंप्यूटर के पास नहीं जाना है। सिमिलरली यहाँ से जो सिग्नल आएगा वो इस वाले नेटवर्क में ट्रांसमिट नहीं करेगा यदि यहाँ पर वो सिग्नल नहीं जाना है। In telecommunication networks, a bridge is a product that connects a local area network to another local area network. तो ये एक लैन है और ये दूसरा लैन है, ये एक लोकल एरिया नेटवर्क है, ये एक दूसरा लोकल एरिया नेटवर्क है, जिसको हम Bridge के थ्रू जोड़ रहे हैं। ये दोनों ही नेटवर्क सेम प्रोटोकॉल पर काम करना चाहिए, तभी हम उसको Bridge के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं that uses the same protocol. तो एक लैन को हम दूसरे लैन से कनेक्ट कर, कर सकते हैं using bridge. The condition is that कि both the LAN should work on same protocols. जैसा कि हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, Bridge डेटा लिंक लेयर पर काम करता है, इसलिए Bridge यूज़ करेगा मैक एड्रेस या फिजिकल एड्रेस को। वो इन सारी डिवाइसेस के फिजिकल एड्रेस को स्टोर करके रखेगा। तो Bridge कैसे काम करता है, Bridge डिफरेंट डिवाइसेस के इस तरफ जो लैन है उसके फिजिकल एड्रेस को और इस तरफ जो लैन है उसके सारे डिवाइसेस के फिजिकल एड्रेस को स्टोर करके रखेगा। और जब एक डिवाइस सिग्नल को ट्रांसमिट करेगी तब वो चेक करेगा जो दूसरे डिवाइस के पास सिग्नल जाना है उसका फिजिकल एड्रेस क्या है। मान लिया ये डिवाइस इस डिवाइस को डेटा ट्रांसमिट करना चाहती है, तब Bridge इस सिग्नल को पास होने देगा।
यदि ये डिवाइस इस डिवाइस को सिग्नल ट्रांसमिट करना चाहती है तो Hub चूँकि सिग्नल को ब्रॉडकास्ट कर देता है तो हर एक लाइन जो आपको यहाँ दिख रही है वायर, उस पर सिग्नल चला जाएगा और Bridge उसको यहाँ पर रोक देगा, क्योंकि उसको पता है ये डिवाइस इस वाले लाइन में है, तो इसी लाइन में ये डिवाइस को सिग्नल मिलेगा तो वो आगे सिग्नल को नहीं भेजेगा। ऐसा करने पर आपकी जो नेटवर्क है उसकी बैंडविड्थ बच जाती है। तो ये रही working. A bridge examines each message on a LAN passing those known to be within the same LAN, यानी कि यदि सेम लेन में मैसेज ट्रांसमिट करना है तो वो उसको पास कर देगा, यानी कि आगे नहीं जाने देगा। And forwarding those known to be the other interconnected LAN, और उनको फॉरवर्ड करेगा जो दूसरे इंटरकनेक्टेड लैन के लिए जाना है। तो Bridge एक इंटेलिजेंट डिवाइस हो गई जो मैक एड्रेस को स्टोर कर पाएगी और डिसाइड कर पाएगी किस मैसेज को आगे जाने देना है और किस मैसेज को एक ही लाइन में रोक देना है। ये हो गई Bridge की बात। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं डेटा लिंक लेयर की नेक्स्ट डिवाइस को, जो कि है SWITCH. तो Bridge के साथ प्रॉब्लम ये थी कि जब हम Bridge का यूज़ कर रहे थे तो हमको अपने नेटवर्क को दो या दो से ज़्यादा पार्ट में तोड़ना पड़ता और हमको Hub का भी यूज़ करना पड़ रहा था। ऐसे में क्या हो रहा था कि Hub जहाँ पर यूज़ हो रहा था उतने पार्ट में तो नेटवर्क बैंडविड्थ का लॉस हो रहा था। तो Hub और Bridge को रिप्लेस करने के लिए एक नई डिवाइस आई जिसको हम बोलते हैं SWITCH. SWITCH को आप देख सकते हैं, यहाँ पर SWITCH है। SWITCH का यूज़ करके भी हम Hub की तरह दो से ज़्यादा डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। SWITCH में भी यहाँ पर डिफरेंट पोर्ट्स होंगे जो RJ45 ports हैं। यहाँ पर आप डिफरेंट वायर्स को डायरेक्टली लगा सकते हैं। यदि आप इन सारे वायर्स को यहाँ पर लगा देंगे तो आपका, आपके सारे ही वर्क स्टेशन या कंप्यूटर्स आपस में कुछ इस तरीके से कनेक्ट हो जाएंगे और वो एक नेटवर्क फॉर्म कर लेंगे जिसमें आप एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डेटा आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। Switch is an intelligent device connect several nodes to form a network and redirect the received information only to the intended nodes. इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं कि SWITCH कैसे काम कर सकता है। SWITCH कैसे काम करता है उसके लिए आप एक एनिमेशन यहाँ पर देख सकते हैं। जो फर्स्ट डिवाइस है वो रेड सिग्नल को भेजना चाहती है लास्ट डिवाइस में।
आप यहाँ पर देख सकते हैं रेड सिग्नल लास्ट डिवाइस के पास पहुँच गया। तो यहाँ पर SWITCH ने जिस डिवाइस को डेटा भेजना था केवल उसी डिवाइस को डेटा भेजा। तो यहाँ पर SWITCH ने डेटा को मल्टीकास्ट या ब्रॉडकास्ट नहीं करा। सिमिलरली एक ब्लैक डेटा इस डिवाइस से इस डिवाइस के पास जा रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक साथ दो डेटा दो जगह ट्रांसमिट हो रहे हैं और यहाँ पर कोई भी कोलिजन या डेटा लॉस नहीं हो रहा है। इसलिए SWITCH को हम एक इंटेलिजेंट HUB भी बोलते हैं, क्योंकि ये HUB के तरह ही दो से ज़्यादा डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करता है, लेकिन ये इंटेलिजेंटली काम करता है। हमने बात की थी कि SWITCH डेटा लिंक लेयर पर काम करता है, इसलिए ये मैक एड्रेसेस का यूज़ करता है। अब ये काम कैसे करता है? ये मैक एड्रेस टेबल बना के रखता है। आपको पता होगा कि सारे ही कंप्यूटर्स के पास एक फिजिकल एड्रेस होता है जिसको हम मैक एड्रेस बोलते हैं। इस मैक एड्रेस की टेबल SWITCH अपने अंदर स्टोर कर लेता है। उसको पता रहता है कि डिफरेंट डिवाइसेस का मैक एड्रेस या फिजिकल एड्रेस क्या है, और उसको पता रहता है कि वो डिवाइस किस पोर्ट पर कनेक्टेड है। जब एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर के पास डेटा भेजता है तो वो SWITCH को बताता है कि इस मैक एड्रेस के पास डेटा भेजना है। तो SWITCH अपने मैक एड्रेस टेबल में उस डिवाइस का एड्रेस चेक करता है और पता करता है वो डिवाइस किस पोर्ट पर कनेक्टेड है। तो डेटा को सिर्फ उसी पोर्ट पर आगे सेंड कर देता है। तो SWITCH आने के बाद Bridge और HUB का यूज़ बंद हो गया। Bridge और HUB अब बहुत ही कम यूज़ होते हैं, जिसमें से Bridge अब यूज़ नहीं होता है, उसकी जगह हम SWITCH को ही यूज़ करते हैं। तो ये थी SWITCH की वर्किंग। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं ROUTER. तो अभी तक हमने जितनी डिवाइस देखी, जिसमें हमने HUB देखा, Bridge देखा और SWITCH देखा, तो ये तीनों ही डेटा लिंक लेयर पर काम कर रहे थे। अब आगे हम जो डिवाइसेस देखने वाले हैं, इसमें है ROUTER एंड Gateway, वो आपकी नेटवर्क लेयर पर काम करेंगी। तो आपको पता होगा नेटवर्क लेयर पर काम करने वाली डिवाइसेस आईपी एड्रेसेस पर वर्क करती हैं। तो आगे आने वाली डिवाइसेस यानी कि ROUTER और Gateway भी आईपी एड्रेसेस पर काम करेंगे। तो ROUTER भी आईपी एड्रेसेस पर काम करता है। ROUTER का यूज़ हम अपने नेटवर्क से डेटा को बाहर सेंड करते हैं, वहाँ पर करते हैं। तो किसी भी नेटवर्क से बाहर निकलने के लिए हम वहाँ पर ROUTER का यूज़ करते हैं।
यदि मैं आपको कोई एग्जाम्पल दूं तो आपको पता होगा, यदि आपने घर पर इंटरनेट का कनेक्शन लिया है तो आपने वहां पर सबसे पहले कनेक्शन लेते टाइम Router का यूज़ किया होगा। तो जहां से बाहर से आपके घर में जहां भी कनेक्शन आया होगा वो सबसे पहले Router में आया होगा। उसके बाद आप अपने घर में या तो कंप्यूटर पर या लैपटॉप पर या फिर आप अपने मोबाइल पर इंटरनेट का यूज़ करते हैं। तो आप अपने घर में भी एक छोटा सा नेटवर्क बनाए हुए हैं और उस नेटवर्क से बाहर निकलने के लिए आप Router का यूज़ करते हैं। तो बाहर से आने वाले डेटा को Router चेक करता है, यदि वो डेटा आपके नेटवर्क के लिए है तब वो आप उस डेटा को आपके नेटवर्क में एंटर करने देता है, नहीं तो वो उसको बाहर ही रोक देता है या फिर वापस आगे भेज देता है। राउटर्स नॉर्मली लैन को वैन से कनेक्ट करते हैं, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क को वाइड एरिया नेटवर्क से कनेक्ट करके रखते हैं। जैसे कि मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया, इंटरनेट जब आपके घर पर आता है तो आप उसको Router में डायरेक्टली कनेक्ट करते हैं, फिर आप अंदर अपने घर में उसको यूज़ करते हैं। तो इंटरनेट आपको याद होगा, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, एक एग्जाम्पल है वाइड एरिया नेटवर्क या डब्ल्यू ए एन का, वैन का। तो जब इंटरनेट आपके घर में आता है तो आप उसको Router में कनेक्ट करते हैं, फिर उससे आप अपने घर के लैन को यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क को कनेक्ट करते हैं। Router अपने पास एक राउटिंग टेबल रखता है जो आईपी एड्रेसेस को स्टोर करती है। आपके नेटवर्क में जितनी भी डिवाइसेस हैं उसके आईपी एड्रेस को Router स्टोर करके रखता है और किस डिवाइस के पास डेटा भेजना है वो उसको पता चल जाता है। जैसा कि आपको पता होगा, हमने पहले भी डिस्कस किया है, Router Network LAYER पर काम करते हैं, जो कि नेटवर्क LAYER जितनी भी डिवाइसेस वहाँ पर काम करती हैं वो सारी आईपी एड्रेसेस पर काम करती है। तो Router भी आईपी एड्रेस पर काम करता है और उसके बेसिस पर वो डिसीज़न लेता है कि आपका जो डेटा आया या डेटा पैकेट्स आए वो कहाँ पर उसको भेजना है। अब हम बात करते हैं नेटवर्क LAYER पर वर्क करने वाली लास्ट डिवाइस की, जो कि है Gateway. तो Gateway का काम होता है दो डिसिमिलर नेटवर्क्स को आपस में कनेक्ट करना। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक नेटवर्क है जो ईथरनेट नेटवर्क है और यहाँ पर भी एक नेटवर्क है जो टोकन रिंग नेटवर्क है। तो इन दोनों की वर्किंग टोटली डिफरेंट है, यानी कि यहाँ पर जो वर्क होता है, जो रूल्स यूज़ होते हैं वो डिफरेंट है और यहाँ पर जो रूल्स यूज़ होते हैं यानी कि प्रोटोकॉल्स यूज़ होते हैं वो डिफरेंट है। तो इन दोनों को आपस में कनेक्ट करने के लिए हमें यूज़ करना पड़ता है Gateway. Gateway भी एक नेटवर्क डिवाइस है जो नेटवर्क LAYER पर काम करती है, इसलिए ये भी आईपी एड्रेसेस पर काम करेगी।
तो इसका काम होता है establishes intelligent connection between local network and external network with completely different structure. तो हमारे पास कोई लोकल नेटवर्क है जिस पर हम काम कर रहे हैं और बाहर कोई आ, दूसरा नेटवर्क है जो टोटली डिफरेंट स्ट्रक्चर है जिसका, उन दोनों नेटवर्क्स को आपस में हम Gateway के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यदि आपको पता होगा आईएसपी क्या होता है, आईएसपी होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, जो आपको यदि आपके घर पे इंटरनेट है तो आपको पता होगा कि आईएसपी आपको इंटरनेट प्रोवाइड करता है। जैसे कि बीएसएनएल एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है जो कि इंटरनेट प्रोवाइड करता है। सो बीएसएनएल का जो नेटवर्क है, यदि मैं ब्रॉड लेवल पर बात करूं, यदि आपकी सिटी में जो नेटवर्क है जिसको मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क बोलते हैं, मैन बोलते हैं, तो उसका वर्क करने का स्ट्रक्चर डिफरेंट है। यदि कोई दूसरा आईएसपी है, यानी कि जैसे कि एयरटेल या फिर कोई और भी हाथवे इंटरनेट है, तो उसका वर्क करने का प्रोटोकॉल्स डिफरेंट होंगे। तो एक आईएसपी के पास उसका Gateway होता है जहां से सिग्नल आगे ट्रांसमिट होते हैं। तो दो डिफरेंट कंपनीज जब आपस में कनेक्ट होती हैं तो वो Gateway का यूज़ करती हैं, क्योंकि दोनों कंपनीज का नेटवर्किंग स्ट्रक्चर डिफरेंट हो सकता है और वो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स पर भी वर्क कर सकती हैं। Gateway is the ISP that connects the user to the internet. तो जो Gateway है वो एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है जो यूज़र को इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं, यानी कि आउटर नेटवर्क से वाइड एरिया नेटवर्क से कनेक्ट करते हैं ताकि आप दूसरे लोगों से कनेक्ट हो पाएँ और इंटरनेट का यूज़ कर पाएँ। तो gateway can also act as firewall, API gateway ETC। तो जो आपका Gateway है वो फायरवॉल के जैसे भी काम कर सकता है, क्योंकि बाहर से आने वाला जो भी डेटा होगा वो Gateway उसको फिल्टर कर सकता है और आगे भेज सकता है। ऐसे ही एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस के लिए भी Gateway यूज़ हो सकता है। तो ये थी हमारी सारी डिवाइसेस जो हमने यहाँ पर देखी, जिसमें हमने बात की PHYSICAL LAYER पर कौन सी डिवाइसेस काम करती हैं, डेटा लिंक लेयर पर कौन सी डिवाइसेस काम करती हैं। उसके बाद हमने देखा नेटवर्क लेयर पर कौन सी डिवाइसेस काम कर, करती हैं। I hope आपको ये वीडियो समझ आया होगा। ये सारी डिवाइसेस बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिसमें से आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आते हैं। तो यदि आपको कहीं भी कोई डाउट है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं और मुझसे उस डिवाइस के बारे में डिस्कस कर सकते हैं। Thank you for watching this video. We will meet in next video and learn something new. Thank you.